योग्य बहुत ज़रूरी बातें। नंबर एक, दूध में सौंफ डालकर पीने से कमर दर्द में राहत मिलती है। नंबर दो, रात को सोते समय पेशाब करके सोने से कभी गुर्दे खराब नहीं होते हैं। नंबर तीन, रात में नाभि में तेल डालने से दिमाग तेज और काम करने लगता है और स्वस्थता भी ठीक रहती है। नंबर चार, जो रोज़ाना दही का सेवन करते हैं उन्हें पेशाब में इन्फेक्शन नहीं होता। नंबर पाँच, कटे हुए प्याज को दूसरे दिन ना खाए, इससे पेट की बीमारियाँ हो सकती है। नंबर छः, रोज़ाना सुबह खाली पेट उल्टा लटकने से लंबाई बढ़ना शुरू हो जाती है। नंबर सात, मूली का रस पीने का पीने का रस पानी में पित्त की पथरी को ख़त्म ख़त्म हो जाती है। नंबर आठ, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा चबाने से जल्दी बीमारी नहीं आती। नंबर नौ, सुबह उठते ही कंघी करने से आपके बाल मजबूत होते हैं। नंबर दस, अगर आपके होंठ काले पड़ जाए तो रात को सोने से पहले दही की मलाई होठों पर लगाएं, इससे आपके होंठ लाल और मुलायम हो जाएंगे। नंबर ग्यारह, गुड़ के सेवन से शुगर की दिक्कत नहीं होती। नंबर बारह, रोज़ाना बेर का सेवन करने से पेट की बहुत सी बीमारियों बीमारियां दूर हो जाती है। नंबर तेरह, रोज़ाना सुबह खाली पेट एक टमाटर खा लेने से बाल सफ़ेद नहीं होते। नंबर चौदह, जो औरतें रात को सोने से पहले पाँच मिनट तक अपने पैरों के तलवों पर सरसों के तेल की मालिश करती है उनको कोई बड़ी बीमारी छू नहीं पाती। आँखों की रोशनी तेज होती है और दिमाग को ताकत मिलती है। नंबर पंद्रह, जो लोग सोने से पहले मुंह नहीं धोते हैं वह जल्दी बूढ़े हो जाते हैं। रात को सोते वक्त हमारा चेहरा साफ ना होने के कारण झाइयाँ जल्दी पड़ने लगती है, जिसकी वजह से चेहरा खराब होने लगता है। हमेशा चेहरा रात को हमेशा रात को अपना चेहरा गुनगुने पानी से या कच्चे दूध से साफ करके सोए। नंबर सोलह, तकिया लेकर सोने से रीढ़ की हड्डी टेढ़ी हो जाती है और कमर के दर्द की बीमारी लग जाती है। नंबर सत्रह, कभी भी उल्टा मुंह करके ना सोए, क्योंकि उल्टा सोने से सीधा दिल को नुकसान पहुंच सकता है और खाना अच्छे से नहीं पच पाता। नंबर अट्ठारह, ऐसा सुना जाता है कि रात को मोजा पहनकर सोना चाहिए, लेकिन रात को मोजा पहनकर सोने से हमारे शरीर को खून की कमी हो जाती है और नज़र कमज़ोर होती है। हमेशा रात को सोते समय अपने पैरों को खुला खुले छोड़कर ही सोना चाहिए। कुछ भी ऐसा नहीं पहनना चाहिए जिससे पैरों में गर्मी पैदा करता हो। नंबर उन्नीस, रोज़ाना रात को एक गिलास पानी में 10 से 12 किशमिश डाल दें। अगली सुबह खाली पेट किशमिश का पानी पी जाए और इसके बाद किशमिश को चबाकर खा ले। इसके सेवन से लीवर नेचुरल तरीके से साफ हो जाता है, साथ ही शरीर में एक्स्ट्रा फैट बंद होने लगता है और शरीर में खून की कमी भी दूर होने लगता है। नंबर 21, फिटकरी को ऊपर अंडे की सफ़ेदी लगाकर मुंह पर मसलने से चेहरे की झुर्रियाँ दूर हो जाती है। नंबर 22, गोभी पकाते वक्त उसमें रोटी का एक छोटा सा टुकड़ा डाल दिया जाए तो पूरे घर में गोभी की मेल नहीं आती। नंबर 23, कड़वे बादाम खाने से नज़र कमज़ोर होने लगती है। नंबर 24, गर्भवती महिलाओं के लिए नाशपाती अमृत के समान है। इसमें पाया जाना वा, पाए जाने वाला फॉर्मेट बच्चे को जन्म देते समय होने वाली समस्याओं से बचाता है। नंबर 25, आयुर्वेद के अनुसार जो व्यक्ति बैठकर घुट घुट कर पानी पीता है उसे कभी पेट के रोग, किडनी, हार्ट जैसी बीमारी नहीं होती। नंबर 26, कोल्ड ड्रिंक पीने से तुरंत बाद या पहले कभी भी चिंगम नहीं खाना चाहिए। ये दोनों मिलकर साइनाइड बनता है जो जो जहर के समान है। नंबर 27, किसी भी लोहे की कढ़ाई में नारियल के तेल को गर्म करें और उसमें कड़ी पत्ता डालकर काला होने तक पकाएं। जब पत्ते काले हो जाए तो आंच से उतार लें और सिर धोने से एक घंटे पहले हल्का गर्म पानी करके इस तेल से सिर की मालिश करें। इससे बाल झड़ने की समस्या खत्म हो जाती है। ये आजमाया हुआ नुस्खा है, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। नंबर 28, जिन लोगों को बवासीर की प्रॉब्लम हो जाती है वह गुड़ वाला शरबत बनाकर पी लिया करें, बवासीर की दिक्कत दूर हो जाती है। नंबर 29, रात के वक्त चार बादाम खाकर सोने से चेहरे की स्किन चमकदार और साफ रहती है। नंबर 30, जोड़ों के दर्द दर्द को रोकने के लिए नीम के पत्ते को तेल की मालिश करें। नंबर 31, दांतों का दर्द शुरू हो जाए तो दांत के नीचे लौंग रख लो, फायदा होगा। नंबर 32, पाँव पर तेल लगाने से दिमाग तेज होता है। नंबर 33, पानी पीकर फौरन सो जाने से आपके दिमाग को नुकसान पहुंच सकता है। नंबर 34, जैतून का तेल मोटापे से बचने के लिए बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। जैतून का तेल दुनिया का एक ऐसा पेड़ है जो चर्बी में नहीं बनता। नंबर 35, पेशाब में ज़्यादा पीलापन आने लगे तो नींबू वाला पानी पीना शुरू कर दो। नंबर 36, रसोई में घुसते ही नाक में घी या सरसों का तेल लगाने से सिर और फेफड़े स्वस्थ रहते हैं। नंबर सैंतीस, आयुर्वेद के अनुसार शरीर में तेल की मालिश नहाने से पहले करनी चाहिए। यदि आप नहाने से पहले तेल की मालिश करते हैं तो नहाने और मालिश में थोड़ा गैप देना ज़रूरी है।
नंबर अड़तीस, लगभग 50 ग्राम बड़ी इलायची को तवे पर रखकर घूमते हुए चला लीजिए। ठंडी होने के होने के इस इलायची को पीसकर चूर्ण बना ले। इस चीर, इस चूर्ण को नियमित रूप से सुबह खाली पेट लेने से बवासीर की समस्या ठीक हो जाती है। नंबर उनचालीस, पेट में किसी तरह की परेशानी होने पर नींबू पानी कभी नहीं पीना चाहिए। इससे मौजूद, इसमें मौजूद है सिर्फ पेट में अल्सर की समस्या पैदा कर सकता है, जिससे जलन, पेट दर्द हो सकता है। नंबर चालीस, अगर आपको जोड़ों का दर्द हो रहा हो तो लहसुन के रस में कपूर मिलाकर गंठिया या वात रोग अंकों पर मालिश करने से कुछ ही दिनों में जोड़ों का दर्द गायब हो जाता है। नंबर इकतालीस, की चिकनाहट को दूर करने के लिए एलोवेरा काट कर चेहरे पर लगा लो, इससे चेहरे की चिकनाहट खत्म हो जाती है। नंबर बयालीस, सौंफ का चूर्ण दो चम्मच और नारियल का तेल एक चम्मच, दोनों को एक कप पानी में मिला उबाल कर इस्तेमाल करें, इससे कमर दर्द में राहत मिलेगी। नंबर तैंतीस, अगर आपकी आवाज़ बैठ गई है तो छोटी इलायची, लौंग, मुलेठी तीनों के चूर्ण तैंतीस ग्राम की मात्रा में गर्म पानी से इस्तेमाल करें, आपकी आवाज़ खुलकर आएगी। नंबर चौवालीस, खाना बनाने के बाद खाली चूल्हा खाली चूल्हे पर ना रखें, गैस बंद करने के बाद ही उसके ऊपर तवा कभी भी ना छोड़ें, इससे घर में दरिंदगी आती है। नंबर पैंतालीस, मंगलवार के दिन कपड़े पर कैंची नहीं फेरनी चाहिए, इससे घर में दरिंदा आती है और लड़ाई होने लगती है। आई हो आज की वीडियो पसंद आई पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। ये एक सामान्य जानकारी थी मैंने आप लोगों तक शेयर की। मिलते हैं कुछ ऐसे।